Embrace failure. बिना फेलियर के आदमी सक्सेस हो ही नहीं सकता। Do change your relationship with failure, क्योंकि हमें ना बचपन से सिखाया गया है you must succeed without failing. Failure होते ही आपकी लाइफ में बहुत ब्रेक लग जाते हैं, क्लास से आपकी बदनामी हो जाती है, आपके फैमिली बदनाम हो जाती है, आप खुदकुशी कर लेते हो, आपके relationships बर्बाद हो जाते हैं। फेलियर को अपना दोस्त बनाओगे तो तुम्हारे अंदर एक ऐसी सुपर पावर आएगी कि आप कभी नहीं। In a boxing match you don't lose when you are knocked down, you lose when you fail to get up.
Hello दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore आप लोगों के लिए लाया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का अगला एपिसोड। आज हमारे बीच बेहद इंस्पिरेशन और क्रिएटिव पर्सनालिटी मौजूद है। एम टी वी roadies जैसा शानदार शो भारत को देने वाले, please welcome Raghu on our show.
Thank you doctor.
So Raghu ji, काफ़ी आपकी स्टोरी तो लोग जानते हैं, लेकिन फिर भी ये जो इस लाइन में आने के लिए, इस क्रिएटिव फील्ड में आने के लिए पहला इंस्पिरेशन आपको किधर से आया था when you decided that this is where?
हुआ क्या था कि मैं और राजीव स्कूल में कभी ज़्यादा अच्छे स्टूडेंट नहीं थे और ज़िंदगी भर मुझे ये अपनी कमज़ोरी लगी। लेकिन अब जबकि मैं समझदार हो चुका हूँ, मुझे लगता है पहले से ज़्यादा, मुझे लगता है कि ये हमारे एजुकेशनल सिस्टम की फे-, का फेलियर है, क्योंकि ये सिस्टम सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए बना है, उनके लिए जो, अ, ज़्यादा मार्क्स ला पाए।
Right, okay,
सिर्फ सारी चीज़ें उन्हीं के लिए बनी है। आप ज़्यादा मार्क्स लाओगे तो कोर्सेज भी आप उसी कॉ-, अच्छे कॉलेज में भी आप जाओगे, अच्छा कोर्स भी आपको मिलेगा, है ना।
राइट,
तो अब ये भगदड़ सारी मार्क्स की शुरू हो गई, इंटेलिजेंस से आपको लेना देना नहीं। एक आदमी बहुत ज़्यादा क्रिएटिव हो सकता है, एक आदमी बहुत अच्छा टैलेंट हो सकता है उसमें, एक आदमी में बहुत एक अतरंगी किस्म का एक दिमाग हो सकता है, एक सर्वाइवल इंस्टिंक्ट हो सकता है, एक स्ट्रीट स्मार्ट हो सकता है, जो, जो नापा भी नहीं जाता और जिसको जिसकी कदर भी नहीं है स्कूल में।
ट्रू,
अब मुझे गाने का और, अ, डांसिंग इन सब का इंस-, वो था, शौक था मेरे को राजीव को, मगर सब बोलते हैं भाई दिमाग कम नहीं है मगर ध्यान से पढ़ते नहीं है, बस इधर उधर भटकते रहते हैं, you know what I am saying. तो उनको लगता है कि मैं इसलिए कम मार्क्स लाता हूँ क्योंकि मैं ध्यान दे के पढ़ता नहीं हूँ, बट मेरे लिए है ही नहीं वो सब्जेक्ट यार, मेरे को है ही नहीं, मैं क्यों तुम।
right, right,
सो उसके चलते कॉलेज में राजीव का और मेरा, राजीव फेल हो गया फर्स्ट ईयर, और उसने ही ट्राइड सेल्फ, उसने ही tried cutting his wrist.
अच्छा, Okay,
After that मैंने और राजीव ने डिसाइड, मैंने किया भाड़ में गया ये सिस्टम, मेरे को नहीं करना, okay, I fail you.
right,
ऐसा हम एक रिबेलियस एक वो आ गया था कि मैं, हम नहीं कर रहे, हम ड्रॉप आउट कर रहे हैं। अब मम्मी पापा भी काफ़ी सहम गए थे कि ये क्या हुआ।
और उन्होंने कहा कोई बात नहीं बेटे, चिल मारो, हमें टेंशन ही नहीं है, तुम्हें नहीं पढ़ना मत पढ़ो, कुछ और कर लेंगे, कोई टेंशन नहीं।
ओके।
उस टाइम पे केबल टेलीविज़न का बूम चल रहा था इंडिया में, और पहले दूरदर्शन ही था, और फिर केबल टीवी जब आया तो बहुत, अब ये चौबीस घंटे के चैनल होने लगे, नए नए प्रोग्राम्स आने लगे। अब इनको सर्विस करने के लिए प्रोडक्शन हाउसेस खुल गए, मगर ये नया है तो इसमें कोई क्वालिफाइड लोग ही नहीं है, इसके क्वालिफिकेशन अभी पढ़ाए भी नहीं जाते थे। ये जो मा, मास कॉम और ये सब मास्टर ऑफ कम्युनिकेशन, ये सब उसके बाद शुरू हुआ to service the demand for that workforce.
Okay.
मगर हमारे टाइम पे ऐसा कुछ भी नहीं था। तो एक टी वी एटीन करके दिल्ली में कालका जी में एक छोटा सा ऑफिस था उनका, उसके बाद वो नेटवर्क एटीन, वाईकॉम एटीन, बहुत बड़ा एक कंपनी, उस टाइम पे वो छोटा प्रोडक्शन हाउस था। और वो लोग, उनका ये आइडिया था कि हम ट्रेनीज लेंगे, ऐसे लोग जिनकी हमें क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए, यंग लोग चाहिए जो बहुत ही हार्ड वर्किंग और हंग्री हो, और उनको हम ट्रेन करेंगे एक साल और फिर उनको हम काम पे लगा देंगे।
ओके।
तो ये ट्रेनिंग में मैं और राजीव आया। उन्होंने, मेरी मम्मी को पता चला कि ऐसे कुछ लोग हैं बेवकूफ़ जो क्वालिफिकेशन नहीं देख रहे। हमने बोला नहीं देख रहे क्वालिफिकेशन, <laughs> हमारे पास तो है ही नहीं। You want no no qualification sir, no qualification. तो हम लोग चले गए और इस तरीके से हम ट्रेनी बने और वहाँ से हमारा सिलसिला शुरू हुआ।
roadies की जर्नी फिर किस तरीके से सीड आया, आइडिया कैसे आया?
अब कोई भी आर्टिस्ट अगर अगर आपकी किसी ने कुछ चीज़ क्रिएट किया है, चाहे वो गाना हो, पेंटिंग हो, फिल्म हो, शो हो, कविता हो, नॉवेल हो, कुछ भी हो, अगर लोगों ने उसके साथ कनेक्ट किया है ना, तो वो आर्ट है।
Right.
Roadies for me is art. I know this a controversial thing और बोलेंगे roadies आर्ट, भाई रिलैक्स रिलैक्स, चाय पियो चाय पियो चाय। एक आर्टिस्ट जो अपनी बात कहना चाहता है उसने कही, मैं जो कहना चाहता था मैंने मैंने और ये सब जानेंगे कि roadies जिसने भी देखा वो बोलेगा कि ये जो भी <laughs> ये आर्टिस्ट है ये बहुत ठेस खाया हुआ इंसान है, <laughs> बहुत ही गुस्सा उसके अंदर भरा हुआ है। और हाँ, उस टाइम मेरे अंदर बहुत गुस्सा भरा हुआ था, बहुत ज़्यादा, सोसाइटी को लेके, क्योंकि एक तो इस सोसाइटी ने ऐसा किया कि मेरे जुड़े भाई ने ट्राई किया अपने आप को हार्म करने का, स्कूल सिस्टम, एजुकेशन सिस्टम, ये पूरा ये जितना मेरे को पिछली जनरेशन से प्रॉब्लम हो गई, मेरे मम्मी पापा से नहीं, उन्होंने तो हमें पूरा सपोर्ट किया, मगर उस जनरेशन, उस पूरी सोसाइटी से मुझे प्रॉब्लम थी कि यार मैं अब मैं बोलता हूँ तुम कहाँ सही हो, मैंने सब चीज़ें उनकी खोलनी शुरू की, तुम भगवान भगवान करते हो, मैं नहीं, मेरे को तो अब अब मैं सोचने लग रहा हूँ मैं तो नास्तिक हूँ, मैं तो नहीं मानता तुम्हारी किसी भी बात में मेरे को भरोसा ही नहीं है ना, मेरे को तुम्हारे सक्सेसफुल होने, ये निकम्मे जो मेरे स्कूल के निकले हुए हैं, ठीक है, आज की डेट में क्या लाइफ है उनकी यार, क्या लाइफ है उनकी।
राइट।
मेरे को अगर ये लाइफ नहीं चाहिए। सो, मैं आई, मैं उसको ठुकराता हूँ। I don't want, आई मैं तुम्हारे सक्सेस को फेल करता हूँ।
Right.
I it's not success for me. मेरे को जित जिन तौर तरीकों से तुम जिस तरीके से लड़कों को ट्रीट करते हो, जिस तरीके से तुम लड़कियों को ट्रीट करते हो, जिस तरीके से तुम relationships को ट्रीट करते हो, मैं उन सबको फेल करता हूँ। I really and not out of not out of anger, I started examining it because I lost the faith in the rightness of society. ये दुनिया सही है, ये हमें सिखाया जाता है। क्वेश्चन नहीं करना, क्वेश्चन नहीं करना, जो बोला जाए उसी को पढ़ के लिख दो, तुम सक्सेस हो।
राइट. As it is follow करो।
वो चीज जब मेरे अंदर बदली, उसके बाद कई चीजें खुलने लगी। अब मेरे अंदर, उसके बाद इश्क में दिल भी टूटे।
<laughs>
एक छोटी उम्र में खूब सारे ठोकर खा खू के मैं आ चुका था और uh, मुझे एक मौका मिला एक शो बनाने का। रियलिटी शो उस टाइम था नहीं यहाँ पर कुछ, अब मुझे पता भी नहीं था मैं रियलिटी शो बना रहा हूँ,
यस, ऐसे कोई ज़्यादा कॉन्सेप्ट ही एग्जिस्ट नहीं करते थे।
था ही नहीं तब, नहीं था।
यस।
तो उन्होंने बोला कि एक शो बनाना, और उस टाइम पे एमटीवी एक बहुत ही कमाल की जगह हुआ करती थी जहाँ पर उनको सक्सेस से कुछ लेना देना ही नहीं था। जैसी दुनिया में ढूंढ रहा था ना, वैसी दुनिया वो थी। उनको रेटिंग्स नहीं मिलते थे, ना उनको पड़ी थी। वो मस्ती करते थे, अपना आते थे और मस-, और उस मस्ती में ना वो ऐसी ऐसी चीज़ें कर जाते थे कि इंडिया पूरा देखता था और उसको फॉलो करता था। ये तब की बात है। तो मुझे ऐसा माहौल मिल गया कि मैं जो चाहूँ मैं कर सकता हूँ, जो कहना चाहूँ मैं बोल सकता हूँ, जिस तरीके से बोलना चाहूँ मैं बोल सकता हूँ। तो उस तरीके से ये शो बना। अब आगे जाके इतना बड़ा सक्सेस हो गया कि फिर रेटिंग्स का चस्का लग गया लोगों को कि नहीं अब इसको ऐसे करेंगे, अब तुम लोग लड़ाई करो, ऐसा करो, तुम रुलाओ लोगों को। तब मैंने छोड़ दिया।
तो यूथ में तो फिर ट्रेंड ही हो गया था ये तो पूरा।
हाँ, बट वो इसलिए हुआ था क्योंकि ये बिल्कुल सच्चाई से, एक ऑनेस्टी से बनाया गया था और आज भी लोग मानते हैं उस बात को।
राइट,
और obviously <laughs> I have evolved since then. गुस्सा थोड़ा कम है ऑब्वियसली, एक I am a father now. कई चीज़ों में uh, जो ऑप्टिमिज्म था वो भी कम हो गया है और जो गुस्सा था वो भी कम हो गया है। अब मेरी दुनिया थोड़ी सिमट सी गई है and I am happy with that. I am happy with my immediate circle. दुनिया से मैं थोड़ा हट सा गया हूँ,
वो दिख भी रहा है क्लियरली, ठीक है। और वो जो डेप्थ है, वो जो ठहराव है, अब काफ़ी डिफरेंस आ रहा है।
पहले से बहुत ज़्यादा है।
सो स्पेशली आपके जो वो दिन थे स्ट्रगल के अंदर, तो किसी ना किसी को कोई सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन तो चाहिए होता है जहाँ से वो ड्राइव कर रहे हो।
हाँ। हाँ।
तो how you use to inspire yourself?
मेरे My inspiration is my father. Actually हमारे यहाँ ना मर्दानगी का एक बहुत ही टॉक्सिक डेफिनेशन है। अगर आप फिल्मों में देखें, मर्द वो है जो एक साथ बाकी दस आदमियों को पीट सके, बाकी औरतों को आदमियों को डोमिनेट करें। और अब तो फ़िल्में भी ऐसे है कि आप औरतों को भी डोमिनेट कीजिए, ठीक है।
राइट
बॉडी बनाना, बहुत सारा पैसा कमाना, ये एक स्टेटस सिंबल हो जाता है आदमी के लिए।
राइट
मगर आ, मेरे डेफिनेशन में my dad is a huge, मतलब मर्द है। पता है क्यों? कुछ उन्होंने अपने फैमिली के लिए सब कुछ किया। मेरी मम्मी एटीज़ में और अर्ली नाइन्टीज़ में उन्होंने काम करना शुरू कर दिया था। She had a very successful career as a journalist. My her in-laws, my parents' father, uh, parent, my father's parents did not approve, obviously, उस टाइम पे। My father stood against them, supported my mom.
wow
रोज सुबह, और दो जुड़वा बेटे और एक बहन भी है हमारी, तीन बच्चों के साथ सुबह उठते ही उनकी <laughs> दौड़ शुरू हो जाती थी। बच्चे इधर उधर भाग रहे, कभी मम्मी पकड़ रही, कभी पापा पकड़ रहे। मेरे सर पे दो बार तेल लग गया, राजीव के सर पे तेल ही नहीं लगा क्योंकि उनको लग <laughs> भगदड़ में।
राइट
बट पापा सब्जी काट, सुबह सुबह उठ के सब्जियां काटते थे, मम्मी खाना बनाती थी, पापा हमें इस बस तक छोड़ के फिर मम्मी को ऑफिस छोड़ के अपने ऑफिस जाते थे, काम करके मम्मी को पिकअप करके घर आते थे। घर आके फिर खाना जो भी गर्म करना है, घर में काम। मैंने अपने पापा को इतना सपोर्ट करते, और रात को भी मुझे ये पता भी नहीं था, हम तेलुगु हैं, ठीक है, मेरे मम्मी पापा तेलुगु हैं, तो मेरे पापा को तेलुगु बहुत पसंद थे, he is really into that. तो उस टाइम पे BBC radio Telugu world service, BBC radio world service में डिफरेंट लैंग्वेजेस, तो वो रिकॉर्ड होता था, न्यूज़ उनको पढ़ना पड़ता था, बट वो होता था सुबह चार बजे या पाँच बजे। मैं, मेरे को एक वाक़या याद है, मैं पंद्रह सोलह साल का हूँ और दिल्ली की सर्दी, और मैं प, वही पढ़ पुढ़ के सो गया हूँ कई बार। किसी टाइम पे मुझे बाथरूम जाना था, मैं सुबह उठा और आंखें मलता हुआ मैं गया, और दिल्ली में उस टाइम पे क्या होता था, हीटर होते थे रॉड वाले, एक रॉड का हीटर, <laughs> वो नहीं होते बीरबल की खिचड़ी, कहीं दूर एक कमरे में लगा था, उसको देख देख के तुम इमेजिन करो कि तुम्हें ठंड नहीं लग रही वो।
राइट राइट
तो वैसा एक था। और मैं बाथरूम से वापस आके मैं ऐसे देखा तो उस रॉड, हीटर रॉड की लाइट में मेरे पापा ऐसे बैठे हुए थे, सूट पहन के, टाई जूते सब पहन के ऐसे बैठे हुए हैं, सुबह चार बज रहे होंगे, मुझे पता ही नहीं क्या हुआ। मैं बोला पापा क्या कहता आ जाओ बैठ जाओ, क्यों उठ क्यों गए? मैं बात बात की सुन, कहते नहीं गाड़ी आ रही है मुझे जाना, मुझे पता ही नहीं था ये अनदर जॉब। रात दिन भर ऐसा करके नहला के मम्मी को ड्रॉप करके छोड़ के वापस आके रात को used to go do this come back also, ठीक है, उनका पैशन भी था और, और पैसे भी थे।
wow
सो, मेरे हिसाब से दैट्स इंस्पायरिंग ना।
राइट।
स्ट्रगल को ना टॉक्सिक लेवल पे भी ले जाया जा सकता है, मगर मैं कहता हूँ कि जो आप 20 साल की, जो आपने अपने ट्वेंटीज़ में आप जो करते हो उसे स्ट्रगल नहीं बोलते, उसे स्ट्रगल है ही नहीं। आप उसी तरह से ऊपर आओगे, कोई बात नहीं, कर लो। ऑफ कोर्स अब वर्क लाइफ बैलेंस बहुत बोला जाता है और हाँ होना चाहिए, ऐसा नहीं कि तुम 24 घंटे सिर्फ काम ही करो, मगर अपने ट्वेंटीज़ में मुझे लगता है कि बैलेंस ना ढूंढो फ्यूचर के लिए, अभी थोड़ा work hard, and that is something I learn. I mean आप बोलते हैं कहाँ से इंस्पिरेशन लिया, मेरे फादर मेरे सामने का एग्जाम्पल है।
और कभी अगर जैसे बिल्कुल मुंबई अकेले आ गए थे तो उस टाइम तो आप अकेले रह रहे थे, तो उन दिनों में किस तरीके से क्या चीज़ आपको रखती थी ऑन?
हाँ। एक बार ना क्या हुआ, एक बार मेरे मम्मी पापा पहली बार आए थे जब मैं roadies में आ चुका था, roadies हिट हो चुका था, मम्मी पापा दिल्ली में ही रहते थे तब मुझे मिलने आए थे।
ओके।
बाय लक उस टाइम पे हिंदुस्तान टाइम्स ने मुझे कांटेक्ट किया था कि हमारे आप एक दिन के गेस्ट एडिटर बन के आओ, उसमें क्या करना, आप कुछ थोड़ा चीज़ें डिसीजंस तो लोगे, बट उससे ज़्यादा एक एडिटोरियल आप लिखोगे about living in Mumbai as an outsider, चाहे जैसे आप बाहर से आए हैं उसके बारे में आप लिखेंगे।
वाह।
तो मैंने लिखा और कोइंसिडेंटली वो उस दिन बाहर आए जब मेरे पेरेंट्स पहली बार मुंबई मेरे से मिलने आए थे, and I was very proud because my mother like I said was a journalist, मेरे पापा को भी नहीं। और ये मेरे हिसाब से मेरे मेरे मेरी परिभाषा में एक सक्सेस का एक निशानी थी कि मैंने वो कर दिया जो आप जिस जो आपकी लाइफ में था, मैं भी वहाँ आ गया हूँ, वो मेरे लिए सक्सेस था।
वाह।
अब उसमें मैंने लिखा हुआ था मेरे first struggling so called time of Mumbai, मेरे डैड बड़े इमोशनल हो गए, कहते बेटे मुझे बताया क्यों नहीं कभी, मैं भेज देता पैसे, कुछ तो करता, हेल्प करता तुम्हारी। मतलब नहीं पापा, you are not suppose to ask for help ना।
यस।
एंड आज तक ना मैं बचपन से लेकर, बिकॉज मेरे पेरेंट टीचर मीटिंग्स में मम्मी पापा को झाड़ी सुनती सुनने को मिलती थी, मेरा और राजीव का बहुत स्ट्रांग इंस्टिंक्ट है अपने पेरेंट्स को प्रोटेक्ट करने का। कुछ भी होता है ना हमारी लाइफ में, कुछ भी, हम पेरेंट्स को बताते नहीं। इनफैक्ट उनको हमेशा यही रहता है कि हाँ सब ठीक चल रहा, सब ठीक चल रहा। मेरी मम्मी जब मेरा डिवोर्स हुआ, एक दिन मैं बैठ के रो पड़ी, कैसे हो बेटे? मैं बोला अच्छा हूँ। कहते अगर अच्छे नहीं होते मुझे बताते। नहीं मॉम नहीं बताता, ऑनेस्टली नहीं बताता। That's how will I know you are okay? Just know I am okay mom, I will be okay. I wasn't okay, I wasn't okay. It is before my father's death, that was the worst phase of my life. That was the death of a relationship, and, and I, I think I need, I, I needed therapy at that time, but I didn't go. But I still, I think I came out of it. I am in a relationship now. I have healed.
Right.
All is well so far. But that was a terrible time for me.
अगर उस उस मोमेंट में थेरेपी नहीं लेना या ये क्या कोई कंडीशनिंग की वजह से था कि you are a male and how can I गो
दो रीज़न है, दो रीज़न है। एक तो वो है, मैं इसको मानता नहीं हूँ, मगर इस कंडीशनिंग को आप डिनाई भी नहीं कर सकते कि थेरेपी लेने, आप थेरेपी लेते हो तो आपको पागल समझा जाता है कि आपका दिमाग ख़राब हो गया है, है ना?
हाँ यस यस बिल्कुल ये स्टिग्मा है।
ये बहुत बड़ा स्टिग्मा।
आज भी है।
हाँ, तो मेरे में वो स्टिग्मा तो नहीं है, मगर उस टाइम ना मेरे को, मेरे में प्रॉब्लम यह है, I am introvert, और मेरा एक बहुत बड़ा एडवांटेज ये है, मेरा एक जुड़वा भाई है जो लोगों के पास नहीं होता, बट मेरे पास है। वो मेरी बात पूरी समझता है, मैं उसकी बात पूरी समझता हूँ। मैं जो बोलना होता मैं उसको बिना बोले वो समझ जाता, बिना। सो मुझे ऐसा कभी नहीं लगा कि मुझे किसी और से बात करने की ज़रूरत है।
So that was your support system lovely
That was a saving grace at that time. Like I said, उस टाइम जब तुम गुजर रहे होते हो ना, तुम्हें पता नहीं होता इसके बारे में।
यस
अब मुझे पता है। उस टाइम अगर कोई मुझसे बड़ा या मैं जिसको मानता हूँ वो कह देता मुझे कि देख भाई मेरे साथ हो चुका है, मैंने देखा है, तू ये कर दे, go and talk to this person and you'll feel better, मैं कर भी देता, I would do it. But मेरे, मेरे ऐसा, मेरे लाइफ में उस टाइम ऐसा कोई नहीं था। सब यही थे कि भाई वो कहते हैं ना, इसका घर इस तरफ उसका घर, एक तरफ मैं कदा, <laughs> एक तरफ थेरेपिस्ट, एक तरफ बाहर, कहते चल भाई। <laughs> ये एक हमारे बहुत बड़ा है ना,
ये एक्चुअली एक्चुअली सच है ये ये बहुत सच है ये स्टिग्मा एजुकेशन की कमी ये अब you were lucky that you had support system because I have seen so many people जिनके पास में वो अकेले से ही उसको लड़ते हैं उनके पास ना कोई सपोर्ट सिस्टम है पेरेंट्स से भी बात नहीं करते।
ना लड़ना पता है कैसे लड़ना, वो सिखाया नहीं जाता, वही नहीं सिखाया जाता। स्कूल में आप क्या पढ़ाते हो भाई, ट्रिग्नोमेट्री, आज तक एक और दिन हो गया मैंने <laughs> अलजेब्रा ट्रिग्नोमेट्री यूज ही नहीं किया। बट भाई बता दो टैक्स कैसे करते हैं, <laughs> बता दो यार, अगर तुम, अगर तुम फेल हो गए तो कैसे आगे बढ़ना है, अगर तुम्हारा डिवोर्स हो गया तो कैसे तुम इसे डील करना है, ये सिखाओ ना। लाइफ के लिए तैयार, तुम छूटते फेलियर बोल देते हो बच्चे को यार।
जो स्कूल एजुकेशन और लाइफ एजुकेशन का एक बहुत बड़ा गैप आ गया है।
बहुत बड़ा गैप है यार। मेरे को एक्चुअली स्कूल सिस्टम से बहुत बड़ा प्रॉब्लम है mental health के हिसाब के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्योंकि
तो आपके अकॉर्डिंग क्या लगता है कि क्या चेंजेस होने चाहिए? व्हाट यू सजेस्ट
एक बात बताइए, इंडिया में सुसाइड अटेम्प्ट करना जुर्म है?
नहीं।
है, है।
है? आई बाहर के देशों में तो बहुत है कोरिया वगैरह में तो प्रॉपर क्राइम है।
It is a crime India में, इंडिया में है। Attempting suicide, there is a law against it. It's a deterrent, it's a stupid deterrent.
Yes
ठीक है, जिस आदमी को जिंदगी से उब गया वो, वो तेरे जेल से क्या डरेगा? नहीं डरेगा। ये डिटरेंट इसलिए क्योंकि इनको पता ही नहीं है कि मैं किस तरीके से इनको रोकूं। They don't know, our law makers have no idea how to, that's one.
right
अगर आपने, चलो ठीक है, आप कहते हो सुसाइड अटेम्प्ट करना भी जुर्म है, ठीक है, हर साल इतने स्टूडेंट जान दे देते हैं, अपनी रिजल्ट आते ही हैं। एबेटिंग सुसाइड में कौन सा पेरेंट, कौन सा टीचर, कौन सा प्रिंसिपल आज की, आज तक हुआ है जेल में?
कोई नहीं।
कैसे नहीं हुआ?
राइट
वो बच्चे को सुसाइड तक कैसे गया वो? यार तुम बोलते हो कि पढ़ ले पढ़ ले पढ़ ले, आईआईटी से तो ज़्यादा नहीं पढ़ सकता, आईआईटी का सुसाइड रेट देख लो यार।
बहुत ज़्यादा है।
तो फिर कौन सा आईआईटी का प्रोफेसर चला गया, कौन सा उसका बाप जेल में चला गया, किस पे केस हो गया कि भाई तुम्हारे स्कूल में कैसे बच्चे ने जान दे दी यार, तुमने ऐसा कितना प्रेशर डाल दिया, तुमने उसको क्या समझाया अपने बारे में, व्हाट हैज ही इंटरनलाइज्ड। अभी मैं बहुत लग, अभी मेरे अंदर गुस्सा है <laughs> बट ये मेरे लिए नहीं है, ये बच्चों के लिए यार। मैं अपने भाई का सोचता हूँ, अपना सोचता हूँ। जब हम, हमें failure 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 बोला जाता है, मेरी ज़िंदगी शुरू नहीं हुई, मैं दस साल का हूँ यार, तुमने फेलियर मेरे को, मैं, मैं अपने आप को फेलियर समझता हूँ। अब मैं अपने आप को हमेशा सोचूंगा फेलियर हूँ मैं।
Yes, true.
तुमने ट्रॉमा एक बच्चे के दिमाग में, तुम बच-, तुम बच्चों को पढ़ाने के, तुम्हें बच्चों के आसपास नहीं आने देना चाहिए यार। If you are going to call a kid who is not able to get interested in all ten subjects, कहीं ना तुम्हें सिविक्स में भी नंबर वन चाहिए सारे, तुम्हें मैथ्स में भी चाहिए, तुम्हें हिंदी में भी चाहिए, तुम्हें मराठी में भी चाहिए। कम ऑन यार, कहीं ना कहीं तुम उसे बेवकूफ़ी बोल रहे हो ना।
Right, right.
That is one. So, uh, our school system has to completely change, uh, completely change. I think, in fact, now that my son is there, I am evaluating schools. मैं ऐसे किसी स्कूल में नहीं, uh, एक तो मैंने एजुकेशन डिले किया उसका एक साल से। Uh, I will not send because यहाँ बच्चे मतलब प्रेग्नेंट होते नहीं हो, सब पीछे पड़ जाते स्कूल, स्कूल का तुमने कौन सा स्कूल में, मैं बोला क्यों भाई रुक जाओ, रुक जाओ, नहीं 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 नहीं,
इतने सारे स्कूल प्री स्कूल हो चुके हैं, उससे पहले।
कहते अप्लाई नहीं किया, अरे बच्चा आ जाएगा किसी भी दिन, हाँ तो आने तो दे भाई।
<laughs>
ऊपर से वो है। सेकेंडली, ऐसे स्कूल में जाना ही नहीं है जहाँ पर होमवर्क देते हैं।
अच्छा।
अरे नर्सरी में होमवर्क है, फर्स्ट क्लास में होमवर्क है, बच्चा वैसे स्कूल चला जाए बड़ी बात है यार। तुम घर पे भी स्कूल वर्क फ्रॉम होम <laughs> बच्चे का, I know homework नहीं होना चाहिए। एक और सो ऐसे there are systems, जैसे Waldorf system of schools, there is a Montessori system of schools, उसमें सिक्स स्टैंडर्ड तक आपके एग्ज़ाम नहीं होते हैं, आपको फोर्थ स्टैंडर्ड या समथिंग तक होमवर्क नहीं दिया जाता है। So that is the kind of school I want to send him to.
So, एक चीज़ और रघु मैंने देखी कि रिसेंटली आजकल जो mental health में एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूटर है सोशल मीडिया, कि आज लोग, हम कई बार देखते हैं कि सोशल मीडिया डिसऑर्डर जैसी चीज़ें आजकल आ रही हैं कि लोग अपनी प्रोफाइल दूसरों से कंपेयर करते हैं, प्रेशर फील करते हैं, और आपने देखा होगा कई लोग तो वो फॉलोअर लेने के चक्कर में, वो कंपैरिजन के चक्कर में ऐसी रील्स भी बनाने जाते हैं जहाँ पे कोई ट्रेन के पास में जाकर के रील बना रहे हैं, पूरी जान खतरे में डाल देते हैं। So how do you see that and आपका क्या पर्सपेक्टिव है इस पे?
मुझे बहुत डर लगता है मुझे सोशल मीडिया से डर लगता है, मुझे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से डर लगता है। दुनिया जिस जगह जा रही है बहुत जल्दी जा रही है मेरे ख्याल से। इनफैक्ट एक ट्रेवर नोआ के Podcast में बिल गेट्स ने भी ये बोला था कि एआई में हम थोड़ा अब वी आर टेकिंग टाइम और law we are going to legislate, controls डालेंगे। सोशल मीडिया का प्रॉब्लम हमने एंटिसिपेट भी नहीं किया था और हमारे पास उसका क्योर है भी नहीं। ये बिल गेट्स बोल रहा है।
और इवन एलोन मस्क जिन्होंने एआई इनिशिएट किया उसमें भी ही ऑल्सो सेड कि अभी उसको रोकना पड़ेगा क्योंकि वो जिस तेज़ी से ग्रो कर रहा है, मतलब वो जो प्लान कर रहे हैं उससे भी ज़्यादा तेज़ी से उसने ग्रो करना चालू कर दिया है, खुद से चीज़ें करना।
और इसका हमें ये देखना है कि इसका कहाँ दुरुपयोग हो सकता है, और वो अगर जाने बगैर हो गया तो life will be destroyed. That's the that's a problem. But social media is a huge issue. It's number one according to me. But इसका पता क्या है, इसका रीज़न ये है कि पीपल आर मेकिंग मनी। आप सोशल मीडिया से पहले आ जाइए, अगर सोचिए सोशल मीडिया बना ही नहीं, आप हमारे हिंदी न्यूज़ चैनल्स को देख लीजिए, सिर्फ वही न्यूज़ दिखाई जाती है जिसको आप वायरल बोल सकें। मैं वायरल टीवी में नहीं होता था, रेटिंग होती थी, रेटिंग कि अगर मैं, वो क्या नाम है उस आदमी का यार जो चिल्लाता रहता है, अर्नब गोस्वामी जैसे लोग जब वो चिल्लाते हैं चीज़ों पे, ठीक है, तो लोग देखते हैं उसे।
या टीआरपी राइट,
वो सोशल मीडिया वाला ही आप हिसाब है, समझ रहे हैं ना आप कि ये वायरल हो रहा है, इसके व्यूज़ हैं, लाइक्स हैं, रेटिंग है, तो हम वही करेंगे। हम वही, अब दिन ब दिन स्ट्रेस, मतलब आदमी ऑफिस से घर आके टीवी ऑन करता है, टीवी चिल्लाता है तुम पे, यहाँ मुस्लिम पागल हो गए, यहाँ पर ये हो गया, भैया चाइना ने ऐसा बोल दिया, पाकिस्तान चला जा, तू ये कर ले, तो वो ये मतलब डिबेट्स, मतलब लड़ाइयाँ चल रही हैं।
Right,
Really bad for mental health, but somebody is making money there. They are not doing it because that guy is outraged about everything. He's screaming like that because he makes some, his investors and everybody's making money on it.
Yes,
Instagram, YouTube, TikTok, X, everything is an algorithm. जो इस उनको इससे फर्क नहीं पड़ता that they are creating bubbles of thinking. The world can go to hell.
Right,
Right wing and left wing will all, because तुम जो एक वीडियो देख लोगे उसी तरह के वीडियो आपको दिखेंगे। ये इस तरह का वीडियो देख रहा है, ये इसी तरह का वीडियो देख रहा है। अब now this person is convinced he is right, this person is as convinced he is right, they are going to fight.
या
This is the world is going to the dogs.
Polarise, जिसे polarisation,
या पोलराइज हो रहा है, but somebody is making money on it.
Yes,
They don't care. Kids will kill themselves out of, there are this filters. अब आदमी अपने थोपड़े से नफरत करता है, really, specially young girls.
Yes,
Real life is not good enough. You have to have a filter. You have to have filters. And uh, What it does to your self image, to your body image, the lengths that you will go to, you will hate yourself, you're harming yourself. All this will happen. People know it. It's not unknown. सब बोलते हैं कि नहीं हमें ये नहीं पता, अब तो पता है, हमें पता चला कि सिगरेट खराब है, हमने की है ना चीज़ें, है ना।
राइट,
बट यहाँ पर people are making too much money, it's too big to be stopped. So I think, uh, mental health will always and has been, even before social media, sacrificed at the altar of capitalism and money.
Bitter truth but yes it is. So इससे एक और चीज़ आती है कि जब आप जैसे roadies कर रहे थे तो हाइपर कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट वहाँ पे रहता है, तो क्या आप लोग कुछ, कुछ सपोर्ट सिस्टम कंटेस्टेंट के लिए इनके लिए रहता था कि so that how they can be peaceful and कई बार हार के बाद भी बहुत ही डिमीनिंग हो सकता है उनके लिए, तो
उस टाइम हमारी रिसोर्सेस और उतनी ज़्यादा नहीं थी, बट अवेयरनेस थी। सो दो लेवल्स पे हमारा, दो तीन लेवल्स पे काम होता था। पहला ऑडिशन, ऑडिशन एपिसोड्स कई बार बहुत में गर्मा गर्मी हो जाती थी और बहुत ज़्यादा, आ, कुछ लोगों पे बीत जाती थी और ऐसा हो जाएगा कि उनकी उतार दी है, उनको ऐसा लग सकता है, ठीक है, इज्जत उतार।
हाँ कि उनकी इज़्ज़त निकल गई। यस,
तो हर ऑडिशन के बाद मेरी टीम, और अगर पंगा हमारे साथ ज़्यादा हुआ है तो मैं और राजीव भी जाके उनसे बात करते थे। ये लोगों को नहीं पता कि जैसे ख़त्म होता है बाहर, अब लोग बैठ जाएंगे, क्या हुआ भाई, चाय पीते हैं, क्या हुआ, बुरा लग रहा है, इसका मतलब ये नहीं था। तो इसमें क्या चीज़ है जो there are people who came out as, came out of the closet in our interviews also, उनको भी हमने किया कि देख, if you are not comfortable you won't show it, if it's become too much and the channel wants to show it, हम आपका फेस ब्लर कर देंगे, आपका नाम नहीं दिखाएंगे, आपकी आवाज़ चेंज कर देंगे, डोंट वरी। तो ऐसे उनको बोलते थे। That was one level of it. अब जब ऑडिशन एपिसोड आते थे और हमारे जितने, जितने लोग का, अ, ऑडिशन इंटरव्यू होता था ना, हमारे प्रोड्यूसर्स के पास उनके नंबर होते थे, तो आने के बाद भी एक बार फ़ोन पे चेकअप होता था कैसे। एक बार ऐसे there were two guys, one guy no who threatened to commit suicide because he had come out and talked about his homosexuality.
oh Okay,
उसका पूरा चेंज करता था, but he said my father has still figured it out and he is disowning me, I, I don't see the point in living anymore.
oh
अब कोई भी ऐसी बात बोल देता है ना, that changes everything. So then I met him, I went and I met him, उसको फिर काफ़ी काउंसल किया। वो मेरे अंदर जितना हो पड़ा मैंने किया उस टाइम पे। थैंकफुली नथिंग बैड रियली, uh, उतना nobody try to harm themselves based on that.
right,
But going forward उसके बाद हमने जितने शोज़ किए, अमेजॉन प्राइम पे हमने एक शो किया स्कल्स एंड रोजेस, और I R L in real love करके नेटफ्लिक्स पे भी शो किया, और एक दो और शो किए। बट हर जगह now we started, uh, hiring psychiatrists and, uh, therapists. So, At the audition level हम सबसे फॉर्म्स भी भरवाते थे, इंटरेक्शन भी करते थे। Then we started sending them to therapist and psychiatrist would evaluate only when they gave us the go ahead कि इस बंदे के अंदर ऐसा कोई स्ट्रेस नहीं है जिसकी वजह से कुछ पंगा हो गया वहाँ तो ये झेल ना पाए, ये फिट है, इसको ले लो। सिर्फ उन लोगों को हम पहली बात वो करते हैं। दूसरा, शूट के बाद उनका एक फर्स्ट राउंड ऑफ थेरेपी सबके साथ होता था।
ओके,
uh, बात करो, how was your experience, what is what is thing. And third round was when the show comes on air, एक और round of checkup with everyone. So first round at casting, second round after shoot, and the third round after airing.
wow, हाँ, that's
This is a, a format that we follow, and kudos to companies like, uh, Netflix and Amazon Prime, because उन्होंने इस चीज़ के लिए एक बजट बनाया है, इस, इस चीज़ को उन्होंने प्रायोरिटाइज किया है mental health को, and, and we really happy to work that way.
वाओ। कई बार अब ये चीज़ सामने दिखाई नहीं जाती है, सामने सिर्फ एक वही चीज़ आती है।
ना ना ये
So I think that's really inspiring that you talked about it. So एक चीज़ मैं कई बार देखता हूँ कि आप, अ, एक बार सपोज कि आपको एक image, being a celebrity, being an actor, host, आपकी एक पब्लिक इमेज होती है, तो एक आइडेंटिटी वो है जो आपको समाज में दिखानी है और उसे जीना है, और एक आप खुद होते हो। तो कई बार, अ, क्या दोनों में कोई कॉन्फ्लिक्ट आती है? कई बार क्या वो वाला हिस्सा?
कॉन्फ्लिक्ट तब आती है जब हाँ वो, वो अपने आपके रियल लाइफ में घुसने लगता है, तब एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है।
यस,
मेरे साथ क्या दो तरह के प्रॉब्लम्स हुए। एक, for my work it was important that people looked at me as that guy. तो मैं कुछ भी स्वीट चीज़, मैंने गाने लिखे हैं, मैं एक गर्ल चाइल्ड को स्पॉन्सर किया दो बार, मैं कभी न्यूज़ में आने नहीं देता। I will never show my softer side. I always, लोगों को लगता है मैं चौबीस घंटे गुस्से में ही रहता हूँ,
वही एक इमेज बनी हुई थी।
है ना, क्योंकि वो दिखाया भी मैंने ही है, डायरेक्टर मैं हूँ, एडिटर मैं हूँ, वो दिखाया भी मैंने ही है तुम्हें।
<laughs> यस, राइट राइट राइट
बट वो चीज़ करते करते एवरीबडी थिंक्स दैट. अब उसकी वजह से मेरी तरफ रियल लाइफ में एक अलग तरह का रिएक्शन आने लगा, which is something that I found weird. I was not, मैं शो बना रहा था, ये फेम सेलिब्रिटी ये सब मेरे एजेंडा में नहीं था। जब हुआ तो इतना ज़्यादा हुआ और झटके से हुआ कि मुझे समझ में नहीं आया कैसे how to deal with it. In fact उस टाइम मैं बिल्कुल हर छः महीने में मैं नंबर चेंज कर देता था, मेरा कोई अकाउंट नहीं रहता था, मेरे बॉडीगार्ड से, just to keep people away from me, not because they going to fight, but even their adulation was so much.
right,
Secondly, even my friends, they started seeing me. अब मैं क्या करता, मैं पहले भी अपना पॉलिटिकल व्यूज़ बहुत लाउडली बोल, बोलता था, अपना पॉइंट ऑफ व्यू काफ़ी पैशनेटली आर्ग्यू करता था। अब मैं करता हूँ तो लोग बोलता है ये roadies नहीं है, ये roadies. They really started, that show became, it entered my life in a negative way. ठीक है, अब मैं कुछ भी बोलूँगा ना, वो बोलेंगे ते तू फिर वही बनता जा रहा है, तू ये सोच रहा हमें भी अपने कंटेस्टेंट की तरह ट्रीट कर रहा है।
So that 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 and then what happened was this show became so big and I was consumed by it. So not the fame of it, but the sh- creative creation of it itself became toxic in my life. जी मेरे वर्क लाइफ बैलेंस ही नहीं था और my marriage could not survive because of that. Um, just no दस साल no holidays.
Too much demanding, too much travel.
मतलब एक सीज़न ख़त्म होता था, अगले हफ्ते नया सीज़न शुरू, मतलब काम शुरू, चौबीस घंटे। इट वाज इंटेंस इंटेंस, दिन रात, दिन रात, Diwali, New Year's, Christmas, Sunday, Saturday, आप कुछ भी बोलो, ऐसा है ही नहीं कि मैं मैं काम नहीं कर रहा हूँ। मेरे साल, मेरे ज़िंदगी की वो दस साल निकल गए अजीब से, कहाँ गए पता नहीं, मतलब बहुत शोर मचा और सडनली दस साल जा, जा चुके हैं and my marriage was over.
So यानी कि पर्सनल लाइफ में भी कई बार वो फिर चीज़ें आ जाती हैं और इम्पैक्ट करती हैं और
Definitely यहाँ आई थिंक आई थिंक पता है आप जब वॉर में जाते हो तो not that I have been to war, but I know this, uh, please correct me if I am wrong, there is a bond, there is a camaraderie that is formed in the trenches of war that is really like more than brotherhood, more than blood, है ना? और PTSD भी होता है। मेरी लाइफ में जब मैं शूट कर रहा हूँ, एडिट कर रहा हूँ, वो शोर शराबा, जो वो that hectic intense activity and passionate behaviour, and मेरी टीम मेरी फैमिली बन गई। मेरी फैमिली में घर आता था, I I had no connection with them. मेरे को ऐसा लगता था this is weird, I have to go back. वही है, वही है मेरी फैमिली, वही है।
राइट।
और ट्रॉमा भी था, जो चीज़ें हो रही है उसको मैं I I never had the time to process anything that was happening with me. The negativity मेरे अंदर जो आए जा रही है ऑडिशन कर करके, प्रेशर आ रहा है सक्सेस का, सेलिब्रिटी का, लोग मेरी तरफ क्या देख रहे हैं, मेरे दोस्त मेरे से कैसे बात कर रहे हैं, all those things. I really think at that time I needed therapy. I really think I needed it big time and I didn't know it. I didn't even know it. It was really, मैं मेरे को वहाँ से निकल के दस साल हो गए। Now I am coming out of it.
उस दौरान कभी ऐसा लगता है कि आपकी और भी साइड्स हैं, जैसा आपने बताया कि you have written book as well, plus you you sing, you you write songs as well, तो कभी लगता है कि वो वाला पार्ट भी बहुत और ज़्यादा सामने आना चाहिए था या एक्सप्रेस आप कर सकें?
किताब लिखी है, गाने लिखे हैं, सिंग या या नहीं, I I actually Roadies gave me an opportunity to do that. उस, उस मैं जब बना रहा था, जितने उनके थीम सॉन्ग्स हैं वो मैंने लिखे हैं, एक दो गाए भी हैं।
अच्छा, अरे वाह,
So it gave me an opportunity, it gave me a voice. It's not a bad thing, I mean it just happened suddenly and too much, और मुझे I wasn't ready and मैं प्रोसेस नहीं कर पाया उस चीज़। Um, मेरे लाइफ में बिल्कुल हलचल मचा के चला गया वो हलचल। I had to move away for my own mental health, for my family, for myself.
right right
I had to move away and I did.
right.
I am glad I did.
एक चीज़, ये मेरा पर्सनल क्वेश्चन है कि आप इतना, आपका जो पोजीशनिंग था बहुत ही एक एंग्री और इस टाइप की पोजीशनिंग है, ठीक है। उस टाइम पे आपने एक मूवी करी थी, इसमें कॉमिक टाइप रोल के अंदर आप आए थे, तो how you made that decision, वो डिसीजन <coughs> किस तरीके से आपने लिया था?
क्योंकि लोगों के लिए मैं यूनिडायमेंशनल हो सकता हूँ, बट मैं अपने लिए तो नहीं हूँ। I am always looking for ways to express myself, be it writing a song, be it मैंने न्यूज़पेपर में आर्टिकल्स uh, लिखे हैं just to express myself.
राइट।
I had a weekly column in Hindustan Times and Tribune in Chandigarh. Um, so I was always looking to express myself in different ways. So acting was one. Um, उस टाइम अपॉर्चुनिटी आई और एंड आई डिड इट. मैंने ये नहीं सोचा कि मुझे ये फिल्म करनी चाहिए या किस तरह का इमेज मेरा कैसा है, ये वो कुछ नहीं। ये अपॉर्चुनिटी है, ये डायरेक्टर है, ये प्रोड्यूसर है, आई ट्रस्ट देम, ये मेरे को जो बोलेंगे मैं करूँगा। एटलीस्ट मुझे मौका मिला and I am grateful for that, I am grateful for that.
So अभी एक्टिंग में आप, अ, अभी जो आप करियर शिफ्ट करना चाह रहे हैं, so if you can share something about it.
अभी हाल ही में मेरी एक तेलुगु फिल्म रिलीज़ हुई है, एक महीना हुआ, एक डेढ़ महीना हुआ। It was well received, I was well received. Actually लोगों को पता नहीं था मैं तेलुगु बोलता हूँ, uh, तो वो एक काफ़ी एक वायरल चला गया।
Okay,
Um, so there is an opportunity, there is a excitement about me down south. Uh, I'm happy to, uh, to explore that further, क्योंकि वहाँ पर कुछ बहुत अच्छा काम हो रहा है। ऑल्सो um, बॉलीवुड में, बॉलीवुड में और ख़ासकर ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स में जो वेब सीरीज़ है, बहुत अच्छे अच्छी कहानियाँ बताई जा रही है, बहुत अच्छे अच्छे कैरेक्टर्स हैं, बहुत अच्छे अच्छे एक्टर्स भी हैं, बहुत अच्छे अच्छे professionals, writers, directors, everybody is really good, you know.
बहुत अपॉर्चुनिटीज़ है आजकल। राइट, Right,
In fact I ये जो लुक है, this is for web series that I am acting in for Amazon Prime Mini TV. I am happy to do that. I think honestly reality shows से मेरा um, एक सोच सकते हैं सेपरेशन मेंटली, इमोशनली, जो ब्रेकअप होता है वैसा। It's the end of a relationship. I have experienced it with my ex wife, I am experiencing something similar. मुझे लगता है कि अगर मैं अब रियलिटी शोज ही करता रहा, मैं मेरी क्रिएटिवली डेथ हो जाएगी, मैं कुछ नहीं कर पाऊँगा।
यस, तो एक टेम्पलेट में आ जाओगे आपके, बस वो टेम्पलेट जीना है बस।
मैं, मैं आ चुका हूँ, अब वो तोड़ने के लिए या तो कंफर्टेबल है, I can keep making money, but I comfort is a big problem. मैं अपने पू-, दस साल roadies में बोल रहा हूँ, कंफर्ट जोन से बाहर निकलो, जो कहते हो वो करके दिखाओ, अरे एक्टिंग करना है तो उसमें कुछ मेहनत करो, सिर्फ जिम मत जाओ, ये भी करो वो भी करो, लोग मैं कहता आ रहा हूँ, अगर मैं खुद ही ना करूँ तो I can't be comfortable in a place with that I am not happy in.
<laughs> अभी आप कैसे at this moment of your life how do you define success now? I think success definition हमारी लाइफ में बदलती रहती है। यंग होते हैं तो कुछ और चीज़ें होती हैं। At this moment, at this moment how do you define success for you?
Absolutely, absolutely, absolutely. मैं क-, अगर वो काम कर रहा हूँ जो उसमें जो, जो करके मैं खुश हूँ, और वो मुझे इतने पैसे दे रहा है कि मेरी फैमिली खुश है और मुझे फ्यूचर की ज़्यादा चिंता नहीं है।
राइट.
तो मैं बहुत I am successful, my father successful, my father was successful, not because he had made a lot of money, but he made us इस काबिल बना दिया कि हम खुद की और एक अपनी खुद की फैमिली हम देखभाल कर पाए, right? Not just me and boys, the girl also, my sister, you know.
Yes.
So that is success. आप कुछ लोग बोलते हैं मेरे इतने फॉलोअर हैं, आप जब तक वो करते रहोगे तो उसके हमेशा किसी न किसी से कम फॉलोअर ही रहेंगे आपके।
<laughs>
हर पोस्ट तुम्हारे कम फॉलो उसमें आएगा ही कि अरे इस वाले मेरे रील में उतने लाइक्स नहीं आए, कमेंट्स कम आ रहे। अब इन ये this is success for a lot of people. अभी मैं, आप मानोगे नहीं, बेवकूफ़ी, चाहे आप रियलिटी शो की बात चल रहे हो तो कहते हैं होस्ट चाहिए, नहीं भाई इससे बात कर लो, इसके बड़े हो, क्यों, इसने कौन सा रियलिटी शो किया, नहीं नहीं किया नहीं है, इसके फॉलोअर्स ज़्यादा है। तो मैं बोला यार what about him has made you think that he is capable of hosting a reality show और एक्टिंग? नहीं यार इससे बात कर लो, इसके बहुत अच्छे, is a very successful YouTuber, इसके ना इंस्टाग्राम में बड़े फॉलोअर है।
Right.
<clears throat> अभी एक लड़की है Monica Dogra, she is a fantastic artist, okay. Her management keep saying आप पोस्ट करते रहो, पोस्ट करते रहो, आपके लाइक्स आने ज़रूरी हैं, ये वो ज़रूरी है। उसके गाने रिलीज़ करने के लिए जहाँ भी जाती है, किसी भी स्पॉटिफाई किसी भी उस पर, उनको बोला जाता है नहीं आपके ना फॉलोअर नहीं है, नंबर आपके कम है एंड ऑल दैट। उसने एक रील तौलिए में किया, you can't see anything, wearing a towel, but the insinuation is that she is not wearing clothes.
Okay.
It's her most successful reel. और उसने उसके, उसके बाद ये रील डाला कि मैंने वो रील डाला था इसीलिए कि देखो मेरे को तुम्हें जो नंबर चाहिए था मिल गया, मैंने ना उसमें गाना गाया ना उसको, तुम्हें मेरे आर्टिस्ट के बारे में क्या पता है, तुम कह रहे हो कि भैया ले आओ। अब तुमने सक्सेस को ऐसे डिफाइन कर दिया तो कर रहे हैं लोग ट्रेन चल, चलती ट्रेन में से छलांगे मार रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं क्योंकि उनको चाहिए, because you have defined success as, as likes and, and views and shares and comments.
कुछ भी कर रहे हैं वो अटेंशन लेने के लिए।
Uh, my definition of success is clearly it's happiness now, and it's not even rating. My show does not need to be successful. I need to do work that is appreciated enough for me to keep getting work. In the thing that I want to do, I'm successful.
बीच में आपने आई थिंक वो ड्रॉप आउट्स करके एंटरप्रेन्योर्स के लिए आपने कुछ चालू किया था।
Dropout Private Limited.
सो, मैं नोटिस करता हूँ कि आप कुछ यूनिक करना, कुछ अलग से आप लेकर के आए, तो क्रिएटिव फ्रीडम।
Unique young के लिए और खासकर अंडरडॉग्स के लिए. Always you will find that Rajiv and I will tell a story from the point of view of an underdog. Because we've experienced that being called a failure, being feeling like, uh, हमने अपने फैमिली को बदनाम कर दिया, ashamed, they are ashamed of us. उन्होंने थे नहीं, बट ऐसी फीलिंग तो आती है ना, आती है.
यस, आसपास के लोग जो कहते हैं, यस,
<clears throat> So I've always seen felt like I'm an underdog. Uh, so I empathize with that. That's why the story Dropout Private Limited. It can be, it could have been a regular entrepreneurship show, but we wanted to do only with people who have seen failure somewhere.
Yes. आप जिस फील्ड में हैं और इवन सोशल मीडिया पे भी जो लोग रहते हैं, इनको एक रेगुलर क्रिटिसिज्म हो गया या ट्रोलिंग हो गई, ये एक बहुत रेगुलर पार्ट है, हिस्सा है। और ऐसे में how do you manage that? कोई अगर क्रिटिसिज्म है तो?
पहले तो मैं सोशल मीडिया में ज़्यादा एक्टिव नहीं हूँ।
ओके।
इंस्टाग्राम है, उसमें बीच बीच में मैं डालता हूँ। मैं I am an old fashion guy, तो मैं इंस्टाग्राम को या या ट्विटर को या किसी भी प्लेटफॉर्म को पब्लिक प्लेटफॉर्म नहीं समझता हूँ, पर्सनल प्रॉपर्टी समझता हूँ।
ओके।
अगर मेरे इंस्टाग्राम में किसी ने भी अंट संट बोला है, विद इन टू आवर्स वो ब्लॉक हो जाएगा। मेरा घर है ये, यहाँ तुम गंदगी ना फैलाओ।
सही। Right.
Whatever your point of view is, whatever you think that you will affect me, तेरे बाप आगे जा चुके हैं, यहाँ फर्क नहीं पड़ता, but you will not do this, you will not do this in my house. It is that. So I have, like I said, no patience, zero for trolls, zero. मेरे को ना उनसे एंगेज करना है, ना तुम कुछ भी बोल दो, मैं तुम्हें, I will never argue with you. मैं तुम्हें तुम्हारा थॉट चेंज करने की कोशिश ही नहीं करूंगा। I don't care, I don't care, just you will be block from my house. ना न्यूज चैनल्स, ना ट्रोल्स, ना nothing. You will never see me, you will never reach me.
अब आपके फील्ड के साथ एक कंट्रोवर्सी एक ऐसी चीज़ है जो लगातार मैं मेरे इस फील्ड में काफ़ी फ्रेंड्स भी हैं, तो वो एक बना रहता है, और उस पीरियड में how how do you manage it, because many time पीपल मिसअंडरस्टैंड.
अभी तो मैं बहुत ही ऑलवेज सर, अभी मैं बहुत I am so experienced in this, it doesn't really, मैं आपको बताता हूँ, दो वाक्य, दो वाक्य।
हाँ।
अभी ये Podcast जो हो रहा है वो इस वजह से हो रहा है क्योंकि हम एक जगह पर मिले जहाँ मास्टर शेफ के लिए एक प्रोमो शूट हो रहा था, ठीक है। उसमें मैं और राजीव, और राजीव ने स्क्रिप्ट लिखी है, उसी ने डायरेक्ट किया।
जी जी। हाँ हाँ।
मैं कहीं शूट कर रहा था, आंध्रा तेलुगु फिल्म आया मैं और हमने जस्ट किया, वहीं पर आपकी टीम से मेरी मुलाकात हुई और ये Podcast हो रहा है। वायरल चला गया, सुपर वायरल, ठीक है। बाकर लोग भड़क गए, भड़क गए यार कि क्या रघु और राजीव यहाँ पर क्या कर रहे हैं, ये इस इश्यू में इनको क्या पता कुकिंग के बारे में, क्या बकवास कर रहे हैं ये वगैरह। मैं देख रहा हूँ, मेरे ना वहाँ सोनी लिव के लोगों ने भी फ़ोन करके बोला सर ये तो बहुत वायरल चला गया, और ये ये कमेंट्स आ रहे हैं, मैं पढ़ रहा हूँ। मैंने कहा ठीक है यार, मतलब इनको इतनी अक्ल नहीं है कि ये एक मजाक है।
राइट।
और वो जोक मेरे और राजीव के ऊपर है, हमने अपने अपना मजाक उड़ाया है कि क्योंकि हमें भूख लगी है इस इसलिए हम गुस्सा है। That is the that is the punch line, क्योंकि हमें तुम मेरे को ऐसा ऐसा खाना दे रहे हो, ठीक है, और मैं खाया खाने की जगह मुझे बात करना पड़ रहा है, इसलिए मैं गुस्से में आ रहा हूँ।
हाँ।
तो that was the joke, but लोगों को समझ में नहीं आया। सो दैट्स वन थिंग. उससे पहले अभी मैं पीछे गया था, कीड़ा कोला करके तेलुगु फिल्म है, उसकी उसकी प्रमोशन के लिए हैदराबाद से हम विजयवाड़ा जा रहे थे।
अब कार में जा रहे थे, पाँच घंटे का रास्ता है और प्रोड्यूसर ने बोला कि एक वीडियो बना के दे दो, हम उसको ट्वीट कर देंगे कि हम यहाँ आ रहे हैं और पाँच बजे इस मॉल पे मिलना हमें। ठीक है। तो मैंने सोचा थोड़ा एक्साइटिंग, थोड़ा इंटरेस्टिंग करते हैं, बोरिंग लगता है, मैं एम टी वी का तो हूँ ही का, उस मेंटालिटी का। तुम instead of shooting a proper video मैं थोड़ा सा हिलता डुलता, मैं बोला मैं बहुत दूर से बड़ी मुश्किलों का सामना करते हुए आ रहा हूँ और आप भी आना करके मैं कैमरा ऐसे फ़ोन ऐसे पैन किया तो बाकी लोग ऐसे बैठे हुए नॉर्मल, ठीक है, गाड़ी में चलती गाड़ी में मेरे को देख रही हुआ क्या, <laughs> मैं आपको देखा कि सब बैठे हुए और मैं सिर्फ ऐसे हिल रहा हूँ, ठीक है। जोक वाज कि मैं मजाक, मैं झूठ बोल रहा हूँ कि मैं इतना मजाक कर रहा हूँ, ओवर एक्टिंग है मेरी, and that that was the punch line. अभी मैं वो ट्वीट हुआ, मैं गया उधर रेडियो गया, जब तक मैं बाहर आया बोला सर ये वायरल हो गया। बोला मानो यार आज की डेट में तुम पांच लोग शेयर कर देते तुम उसे वायरल बोल देते यार। कहते नहीं सर थोड़ा पॉलिटिकल कंट्रोवर्सी है। मैं पॉलिटिकल कंट्रोवर्सी ये कैसे?
अच्छा।
अब ये नहीं पता, सोचा मैंने कि भाई ये तो एक स्टेट था, दो स्टेट बने, हैदराबाद कैपिटल था, अभी भी दोनों का कैपिटल है, एक अब तेलंगाना रखेगा उसे और आंध्रा का एक और कैपिटल होगा। अब मैं ते, तेलंगाना से निकल के आंध्रा गया हूँ और लोग कह रहे हैं कि मैं आंध्रा के रोड्स को ट्रोल कर रहा हूँ।
ओ हो हो।
अब वो एक लेवल है बेवकूफ़ी का, उसका दूसरा लेवल क्या है, वहाँ के ट्रोल्स जो रूलिंग पार्टी के ट्रोल्स, आप एक गंज है तेरे को देख लेंगे तू कहाँ से आया, तू वापस कैसे जाता है हम देख लेंगे, बाकी सब ठीक बैठे हुए, तुझे क्या खुजली बची है, तू क्यों हिल रहा तेरे, तुझे तू तुझे तू ये वो। भाई साहब मैंने उसको भी रिस्पॉन्ड नहीं किया। अगले दिन ऑपोजिशन पार्टीज ने रीट्वीट कर दिया उसे। अब I am at the centre of a political, मैंने ना पॉलिटिक्स की बात की, ना मैंने रोड्स के बारे में कुछ कहा, मैंने कुछ नहीं कहा, बट कंट्रोवर्सी हो गई और ट्रोलिंग हो गई।
ओ हो हो हो। यस,
But I really laugh it off, I really laugh it off now because it really doesn't matter, I don't care.
That is the best way.
ये तो मैं तुम्हारे पहले सोशल मीडिया से पहले से सुनता हुआ आ रहा हूँ भाई, बचपन से, बचपन से मुझे लोगों ने बोला हुआ है तू किसी काम का नहीं है, तुम ऐसा क्या उखाड़ लोगे यार मुझे बोल के। नहीं, that's, that's not what I am saying, it doesn't affect me. जो नए लोग आ रहे हैं, जो लोग, जिन जो ट्रोल हो जाते हैं और जिनके मानसिक झटका पड़ता है उनको, मेंटल पीस को, those are guys, this reality. तो मैं, मेरे को, मैं इतनी चीज़ों से गुजर चुका हूँ that I have developed a thick skin, but it's not, it doesn't come naturally and it is dangerous.
Right,
It is a, it is a huge thing. This controversy तो होती रहेगी यार। आज आप गुड मॉर्निंग इंडिया में अगर ट्वीट कर दूँ, हाँ, गो टू पाकिस्तान करके एक वहाँ से आ जाएगा, ठीक है, तुम कुछ नहीं बोल सकते।
यस, कुछ भी हो सकता है।
The only way you can avoid trolling and controversy is to do nothing.
कभी ये ऐसा होता है कि आपकी फैमिली को इम्पैक्ट करती है? सपोज आप तो इम्यून हो गए, इंसुलेट हो गए, इतना आपने देख लिया, तो क्या फैमिली भी साथ इवॉल्व हो जाती है या कभी-कभी फैमिली पे इम्पैक्ट आता है इसका?
<laughs> नहीं, मम, जब ये मेरे आंध्रा में रोड्स का कंट्रोवर्सी हुआ, मम्मी को फ़ोन किया, मम्मी कह रही बेटे तुम्हारे पापा के जाने के बाद मैं ना थोड़ा शांति की ज़िंदगी बसर करना चाहती हूँ। मैंने बोला तो मम्मी मेरे को क्या कह रहे हो, मैंने किया क्या है? <laughs> राजीव का है, रा-, रघु क्या कर रहे हैं? हाँ मैं अभी एयरपोर्ट से जा रहा हूँ शूट पे, हाँ डोंट डू एनीथिंग वायरल वहाँ से। But they also take it lightly only यार। जब पंगा होगा, एक्चुअली हुआ क्या था कि, अ, एक टाइम पे मैं काम वाम छोड़ के पाँच साल मैंने पॉलिटिकल एक्टिविज्म किया है। I campaigned all over the country and all that. So at that time my parents were scared क्योंकि there were two attacks on me, एक बार इंक से, एक बार लाठी से, and then at that time my parents were scared.
यस.
But otherwise they've also seen कि मैं बहुत ज़्यादा, अ, पीछे आ गया हूँ। I do not engage with the world the way I used to.
अभी कुछ any practices that you do, meditation और something to take care of your mental health?
I journal, I journal, जो हाँ आई डू जर्नलिंग, जो कि मेरे जो भी थॉट्स हैं उस टाइम हमें ना लगता है कि हमें पता है हम क्या सोच रहे हैं, but I really have understood that we don't think in sentences, we think in feelings.
Journaling you do? Right, right.
मैं क्या फील कर रहा हूँ, if you tell somebody like a therapist और you write it down, you force that feeling to condense into ink and, and words. तुम देख के you can realize actually what you feeling. और उस थॉट का अगला थॉट, फुल स्टॉप के बाद जो अगला सेंटेंस आएगा ना, that will take your thought forward, that really will help you. So I, I journal, uh, a lot. Rajiv has been journaling. My father, I used to journal a lot. Um, meditation मैं करता हूँ. Um, I don't do it often, but I do it as much as I can. 5 minutes, 10 minutes.
इतना फिट रहने के लिए क्या करते हो आप?
<laughs> Intermittent fasting. Intermittent fasting is my...
थोड़ा सा अगर आप बता सको लोगों को।
Intermittent fasting पता क्या है? आप दुनिया में human beings have evolved, our body has evolved to eat less, move more. अगर वैसा नहीं होता तो हम कब के एक्सटिंक्ट हो चुके होते.
Right,
But for the first time in human history, we eat more, move less.
True.
हमारा काम बैठ के है, खड़े होके घूमने का नहीं है। और, अ, काम, भूख लगी है तो you can't, you don't have to wait. आपको जितना चाहिए जब चाहिए मिल जाए, घर पे आके देके जाएंगे, मुंह में ठूस के जाएंगे। एक मैं ऐप बनाता हूँ टोमेटो या समथिंग, जो भाई साहब तुम्हारा डिलीवरी आदमी तुम्हारे मुंह में निवाला रख के जाएगा, तुम्हें सिर्फ चबा के निकलना है।
खिला के भी जाएगा।
और मैं बता रहा हूँ ये बन गया ना, लोग कर देंगे क्योंकि इतने आलसी हो चुके हैं।
यस.
सो मेरी लाइफस्टाइल ये है, I eat less and move more, that's all I do.
Wow.
4 hours in a day मैं खाता हूँ, 20 घंटे, so including the time I sleep, 20 घंटे की फास्टिंग होती है। It's called the warrior diet. आप 16 घंटे, 12 घंटे के बाद 14, 16, 18, जितनी आपकी ज़रूरत और काबिलियत हो, श्रद्धा हो, कर सकते हैं। बट इससे ज़्यादा आप खाइए मत, बट वो घंटे में खाइए।
Okay, so मतलब 20 आवर्स के विंडो में you don't eat anything.
I don't four या या बट इतना 4 आवर्स एक्सट्रीम करने की ज़रूरत नहीं है।
For 4 hours you are open to eat. But that is what you are doing is extreme.
You can do it in 6 hours, it's सिक्स, हाँ, इट्स एक्सट्रीम, बट आप आठ या छः घंटे का विंडो खाने का रखें, उसके बाद ना खाएं तो आप tube, and you have to walk.
यप।
I have to walk at least one hour every day. चाहे सुबह का ही, शाम को टाइम मिलता है तो एक और घंटा मैं चलता हूँ, मैं भागता नहीं हूँ, चलता हूँ। I move, I try and stand instead of sitting as far as possible.
अभी आपने ब्रदर की बात की तो आप लोग हमेशा से सब साथ ही करते हैं, तो कभी कोई कॉन्फ्लिक्ट आती है?
हाँ, बहुत कॉन्फ्लिक्ट हमारा, बट पता क्या है कि कॉन्फ्लिक्ट ना सिर्फ भाई के बीच में नहीं, वो मेरे सारे कोलीग्स के साथ होता ही है।
बस क्या वो प्रोफेशनल पर्सनल लेवल?
आप एक क्रिएटिव फील्ड में जाएंगे यार, साइंटिस्ट में लड़ाई हो जाती है जो कि एक एग्जैक्ट चीज़ है, तो आर्ट आर्टिस्ट्स के बीच में तो बहुत होता होगा, क्योंकि होता है, क्योंकि it's a very personal point of view. Art is a very personal expression and everybody's personal, personal point of view is very different. So, and films, television, OTT, these are all very collaborative, uh, fields. अब इसमें बहुत सारे क्रिएटिव लोग आके काम करेंगे तो हो गए, there is always conflict. आप ये पूछते हैं कि राजीव के साथ होता है कि नहीं, of course, but because we are twins, we are able, it affects us less, it doesn't change our equation. Otherwise people can go through the industry saying यार ये तो गधा है, ये बेवकूफ़ है, इसको कुछ नहीं आता, ये लड़ता रहता है, ये ऐसा। You can have those expre-, uh, opinions about others, not about your twin, 'cause you know it, we've grown up together. So the question is not, do you guys fight even though you're twins? The question is, how does being twins help you get over those disagreements?
Right, so the conflicts are there, but you have your mechanisms
Will always be there. When it only when it's about work. क्योंकि हाँ, तो वो, uh, conflict is actually a, a part of the creative process.
about work. So true. I think I was shooting one episode with JD Majethia ji, if you know him. So he also said exactly, I asked him because बोले हम क्रिएटिव लोग हैं तो दस लोग बैठेंगे तो वो कहेगा ये ऐड करो, शोर मचता ही है।
होगा, बहुत शोर मचेगा और उसके बीच में से कुछ निकलेगा,
यस, लेकिन yes exactly this is what he said कि जब फिर जब शांत हो जाता है ना सब कुछ, तो फिर जो निकलता है दैट इज ब्यूटीफुल, वो बहुत अच्छा निकलता है।
वो सही है। It's more than what you actually came in with.
Yes, that's beautiful. So Raghu, before we move to the rapid fire, अपनी पूरी लाइफ से अगर कोई तीन ऐसे लेसन आप बता सको जो लोग सही में अभी अगर एक स्ट्रगल से गुजर रहे हैं और सक्सेसफुल होना चाहते हैं स्पेशली क्रिएटिव फील्ड में, तो क्या आप तीन ऐसे लेसन उन्हें देना चाहेंगे?
अगर आप वर्ल्ड कप जीतना चाहो ना, तो सीधा ही बैट पकड़ के घुस नहीं जाना, आपको सीखना पड़ेगा, आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा सालों साल। लॉन टेनिस में आप अगर विम्बलडन जीतना चाहते हो तो आप, अच्छा मेरे को ये रैकेट कितने का है, अच्छा ये डिस्काउंट मैं ले रहा हूँ, आप जाके आप बॉक्सिंग आप, आप घुस नहीं सकते, ठीक है।
यस,
आप अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे बॉक्सिंग मैच से पहले तो भाई अंदर जो आपकी पिटाई होनी है रख के, वो किसी भी फील्ड में होगी।
राइट,
आपको अगर रिलेशनशिप को सक्सेसफुल करना है तो भी आपको you will have to do romance, आपको प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा। So firstly whatever your field is creatively, whatever your field is, do it a lot.
Don't wait for people to give you a job to do it, do it anyway. किसी भी तरह कोई तरीका निकालो और करो। That's the first. Secondly, do not expect overnight success.
That's important.
वो एक चीज़ जो मैं वायरल जा चुका हूँ वो नहीं, नहीं इसके साथ हुआ है, नहीं यार उसके पीछे बहुत उसने किया होगा, आपको सिर्फ वो दिखा है जब वो चमका है, ठीक है। And expect a long marathon, it's not a sprint. ये सोचो कि, और सक्सेस वो नहीं है कि आपने एक गाना कर दिया, एक फिल्म कर दिया, नहीं, लाइफ लॉन्ग तुम्हारा जो बॉडी ऑफ वर्क है that is your success. So know that अगले दस साल बीस साल जितने भी हैं उतार चढ़ाव रहेगा। Do not expect it, do I mean do expect it, do not get like hit by it कि कुछ उल्टा हो गया तो। That's the second piece of advice.
Lovely.
And the third is embrace failure. बिना फेलियर के आदमी सक्सेस हो ही नहीं सकता। Do change your relationship with failure, क्योंकि हमें ना बचपन से सिखाया गया है you must succeed without failing. Failure होते ही आपकी लाइफ में बहुत ब्रेक लग जाते हैं, क्लास से आपकी बदनामी हो जाती है, आपके फैमिली बदनाम हो जाती है, आप खुदकुशी कर लेते हो, आपके relationships बर्बाद हो जाते हैं। फेलियर को अपना दोस्त बनाओगे तो तुम्हारे अंदर एक ऐसी सुपर पावर आएगी कि आप कभी नहीं, in a boxing match you don't lose when you are knocked down, you lose when you fail to get up.
Yes, so true.
आप दस बार गिरो लेकिन अगर ग्यारह बार खड़े हो गए तो आप नहीं हारे। So the best advice is change your relationship with failure, change how you see failure. Failure is a step towards success. अगर आपने फेलियर पे कदम नहीं रखा है तो आप सक्सेस की तरफ जा ही नहीं रहे, आप कहीं और जा रहे हैं।
Lovely. और इन थिंक मेरा एक कोट भी है that the presence of shadow is an evidence that light is around.
Light is
तो कहीं ना कहीं शेडो है तो लाइट भी आसपास ही है। सो ब्यूटीफुली एक्सप्लेन, बहुत ही ब्यूटीफुल इंसाइट्स आपने दिए और एक अलग मुझे भी रघु देखने मिला। So now will move to the rapid fire.
sure
Ready? So let's go for it. अपने roadies जर्नी को सिर्फ तीन शब्दों में कैसे डिस्क्राइब करेंगे?
exciting, intense, passionate.
Roadies audition में आपने जो सबसे अनएक्सपेक्टेड चीज़ देखी वो क्या थी?
I have seen strong big men cry.
अगर आप किसी रोड ट्रिप पे तीन सेलिब्रिटीज़ के साथ जा सकें तो वो कौन-कौन होंगे और क्यों?
राजीव मेरा भाई है, मेरा स्टार है वो, रणविजय एंड आयुष्मान, बिकॉज आयुष्मान गाने बहुत अच्छे गाते हैं।
और तो है ही। <laughs>
Ranvijay is is a great partner to drive
Ranvijay From Ahmedabad only? Ahmedabad से है ना?
नहीं नहीं, वो एक आर्मी फैमिली है, वो पंजाबी हैं, सरदार हैं, but because of the army they lived in every place.
अच्छा अच्छा अच्छा। लंबी शूटिंग या टफ टास्क के बाद आप रिलैक्स कैसे करते हैं?
घर पे वाइफ के साथ।
लोगों में आपके बारे में क्या गलतफहमियां हैं जो आप चाहेंगे कि क्लियर हो?
लोग सोचते हैं कि यार मैं roadies के टाइम में जितना मैं गुस्से में रहता हूँ, ज़रूर मैं लाइफ में एक अच्छा आदमी हूँगा। ये बहुत बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग है।
<laughs>
मैं आपको क्लैरिफाई करना चाहता हूँ, मैं उससे भी खराब हूँ। <laughs> नहीं देखिए, मैं आपको बताता हूँ, actually I I prefer people misunderstanding me. I am an introvert. An artist will always, there is an introversion and a public need to be out there also. But जब तक मेरे को लोग मिसअंडरस्टैंड करते हैं ना, I feel comfortable because my privacy is intact. If they understand me, I feel they have my my privacy is violated. Do you understand me? My, that misunderstanding and my, that image of mine is a wall between people and me, which safe, safeguards my uh, introversion and mental peace.
आपकी लाइफ का ऐसा कौन सा इंसिडेंट था जिससे आप काफ़ी ज़्यादा डीपली मूव हुए और आपको ज़िंदगी देखने का पर्सपेक्टिव बदल गया?
Actually, the way my father's death has inf- impacted me, I don't even know. I need therapy for that. वो मेरे को धीरे धीरे ही पता चलेगा।
जो फादर रघु है, how do you rate father Raghu?
I am amazing.
अभी तक की जर्नी का सबसे रिवॉर्डिंग मोमेंट क्या रहा आपके पूरे करियर का?
मैं और राजीव साथ में मिलके we did a Tamil film called Doctor. It went, वो पैंडमिक के टाइम पे ही जब खुल रहा था तब आई, and it's a big hit. And it was it was shown in Mumbai also, and uh, I had gone with mom and dad and my family, and he saw me and Rajiv in that film, and it was a good film.
bye. So बहुत ही इंटरेस्टिंग इनसाइट्स आपने दिए रघु, और बहुत मज़ा आया कॉन्वर्सेशन करके। और अंत में एंड करने से पहले ये जो इनर वेलनेस का हमने इनिशिएटिव लिया है और लोगों को थोड़ा इस पे बात कर रहे हैं, स्पेशली आप जैसे इन्फ्लुएंशियल लोग भी आके इस पे बात कर रहे हैं, so what is your perspective on this initiative?
ये कॉन्वर्सेशंस ना हम करते नहीं है, और आज की डेट में ये करना बहुत ज़रूरी है because our mental health is under more threat than ever before. अगर मैं स्कूल में बुली हुआ हूँ, आज के बच्चे स्कूल में भी बुले हो रहे हैं, इंटरनेट पे भी बुले हो रहे हैं, डेटिंग वेबसाइट्स पे भी <laughs> उनकी धज्जियाँ उड़ रही हैं, हर जगह ही हो रहा है ना।
True, right.
बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, social media, news, likes, shares, comments, trolling, all these things are big. So I think we really need to fortify ourselves, and that is why I love the fact that this is a, a, a podcast, and I think people should subscribe and, and contribute also.